Hello, welcome to Tez Education साथियों। पुलिस कांस्टेबल परीक्षा के लिए संभावित पेपर नंबर 11 इस वीडियो में हम लेकर आए हैं। हम कुल आपको 70 पेपर करवाएंगे संभावित पेपर। तो सबसे पहला प्रश्न देखिए आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है। बहुत अच्छा प्रश्न है। सबसे पहला विकल्प है भाई कि विष्णु पुराण या रघुवंशम या ऋतुसंहार या फिर अभिधर्म कोश। तो बौद्ध ग्रंथ साथियों आपका अभिधर्म कोश है। ठीक है, विकल्प डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अब देखिएगा आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि कभी अगर आपसे पूछ ले भाई कि बौद्ध धर्म के कितने प्राचीन ग्रंथ, तो आपको याद रखना है त्रिपिटक जो है ना ये बौद्ध धर्म के प्राचीन ग्रंथ हैं और अभिधर्म कोश प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है। इसकी रचना भाई आचार्य वसुबंधु ने चौथी पांचवी शताब्दी में की थी। इस पुस्तक का चीनी भाषा में ट्रांसलेशन किया गया है जो कि वेनसांग के द्वारा भाई किया गया है। ठीक है भाई, आगे देखिएगा कि प्रोजेक्ट टाइगर का प्रक्षेपण किस वर्ष हुआ था। बहुत अच्छा प्रश्न, तो आप याद रखें कि प्रोजेक्ट टाइगर का प्रक्षेपण साथियों वर्ष 1973 में हुआ। ओके, विकल्प सी इसका सही जवाब है। क्लियर है, आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में से किस राज्य को औरंगजेब ने छत्रपति शिवाजी महाराज के विरुद्ध युद्ध के लिए भेजा था। तो याद रखिएगा कि औरंगजेब ने छत्रपति शिवाजी महाराज के विरुद्ध युद्ध के लिए भेजा था साथियों जय सिंह को। ठीक है भाई, किसे? जय सिंह के राज्य को साथियों भेजा था। ठीक है, विकल्प डी इसका सही जवाब है। क्लियर है, अब चलेगा कुछ और जानकारी जान लेते हैं क्योंकि इतिहास से प्रश्न बहुत बनते हैं। साथियों आमेर के राजा जयसिंह को औरंगजेब ने शिवाजी के विरुद्ध युद्ध के लिए भेजा था और राजा जयसिंह ने मराठा राजा छत्रपति शिवाजी को पराजित कर जून 1665 ईस्वी को भाई क्या है पुरंदर की संधि करने के लिए विवश कर दिया था। तो कभी पूछ ले कि पुरंदर की संधि किस किस के बीच हुई थी, तो राजा जयसिंह और छत्रपति शिवाजी महाराज के बीच पुरंदर की संधि हुई थी, 1665 में हुई थी पुरंदर की संधि। प्रश्न बनता है कि सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भाई कब स्थापित हुआ था। अभी ऊपर हमने देखा था कि जो प्रोजेक्ट टाइगर है वो 1973 में, प्रोजेक्ट टाइगर कब भाई 1973 में शुरू हुआ था भारत में। और सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की अगर बात करें तो साथियों ये वर्ष 1983 में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भाई स्थापित किया गया था, इतना आप याद रखें। अब चलिएगा प्रश्न क्रमांक 5 देखिएगा आपकी स्क्रीन पर है कि भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक भाई किसे माना जाता है। बहुत अच्छा प्रश्न है, इससे तो भाई आप 5 स्टार लगाइएगा। तो आप याद रखें कि सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक साथियों माना जाता है लॉर्ड मिंटो को। किसको साथियों? लॉर्ड मिंटो को माना जाता है। अब अगला प्रश्न है कि नर्मदा नदी के निकट निम्न में से कौन सा शहर स्थित है भाई? नर्मदा नदी के निकट ओमकारेश्वर है या झाबुआ है, जबलपुर है, या ये पूरे के पूरे भाई नर्मदा नदी के निकट हैं। तो आप याद रखें ओमकारेश्वर, जबलपुर और झाबुआ ये सभी भाई नर्मदा नदी के निकट है, इतना आप याद रखिएगा। आपको ये तो ज्ञात ही होगा कि नर्मदा नदी को भाई क्या कहा जाता है, मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है। कभी आपसे पूछ ले कि कौन कौन से शहर हैं जो नर्मदा नदी के किनारे बसे हुए हैं, सबसे पहला है ओमकारेश्वर, दूसरा है जबलपुर और फिर है झाबुआ, फिर है अमरकंटक, होशंगाबाद, नेमावर, महेश्वर, नरसिंहपुर, मंडला, ये सभी नर्मदा नदी के किनारे बसे हुए स्थल हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य की लोकसभा में भाई एक से अधिक सीट है? अच्छा प्रश्न है, तो याद रखिएगा भाई मेघालय। मेघालय में लोकसभा सीटों की अगर मैं बात करूं तो दो लोकसभा सीट है। कितनी भाई? दो लोकसभा सीट है। आपको ये याद रखना है सिक्किम में साथियों एक लोकसभा सीट है, मिजोरम में एक लोकसभा सीट है, नागालैंड में भी एक लोकसभा सीट है। क्लियर है? अगला प्रश्न देखिए प्रश्न क्रमांक आठ के मध्य प्रदेश में ऐसे पर्यटन स्थल आपको बता देने जो कि अपने मंदिरों के लिए भी जाना जाता है। तो अपने मंदिरों के लिए जाना जाता है साथियों कौन सा? खजुराहो। ओके, विकल्प सी इसका सही जवाब है। ठीक है भाई, खजुराहो किसके लिए प्रसिद्ध है भाई? अपने मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। अब चलिएगा प्रश्न क्रमांक नौ की तरफ चलते हैं भाई। प्रश्न क्रमांक नौ है कि पहली बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेते समय इनमें से किसकी आयु भाई सर्वाधिक थी? पहली बार जब उसने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली थी। अच्छा प्रश्न, तो आप याद रखिएगा ये है साथियों मोरारजी देसाई, जिन्होंने पहली बार जब प्रधानमंत्री पद की शपथ ली तो इनकी आयु सर्वाधिक थी। ठीक, इक्यासी वर्ष लगभग इनकी आयु थी। ठीक, अगला प्रश्न है कि बुंदेला की छतरी वही कौन से शहर में मौजूद है? बहुत अच्छा प्रश्न बनता है। देखिए सबसे पहले हमने देखा था कि जो खजुराहो स्थल है ये साथियों किसके लिए? मंदिरों के लिए जाना जाता है। किसके लिए भाई? मंदिरों के लिए। और बुंदेला की जो छतरी है ये मौजूद है भाई कहां पर? ओरछा में। ओरछा कौन से जिले में है भाई? कमेंट करके बताइएगा। मैं दो ऑप्शन दे रहा हूं। नंबर एक भाई टीकमगढ़, ओरछा टीकमगढ़ में है या फिर ओरछा साथियों निवाड़ी जिले में है, कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, बहुत सिंपल है, लॉलीपॉप प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि सूर्य पृथ्वी की सतह पर भाई कितने मिनट के कोण पर सामने रहता है? ठीक है, तो आप याद रखें सूर्य का जो कोण रहता है ना भाई पृथ्वी की सतह से बत्तीस मिनट का कोण रहता है। ठीक है भाई, कितना? बत्तीस मिनट के कोण पर सामने रहता है सूर्य पृथ्वी की सतह से। ठीक है, कभी पूछ ले कि सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो औसतन दूरी है कितनी है, तो चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर है। जी हाँ, ये डाटा आपको एग्जैक्ट याद रखना होगा, रटना होगा। ठीक है, चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर सूर्य पृथ्वी के बीच की औसतन दूरी है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस गांव को भाई पहला निर्मल गांव घोषित किया गया है? तो याद रखिएगा पहला निर्मल गांव घोषित किया गया है साथियों बरोची गांव को। अब बात आती है बरोची गांव है कौन से जिले में, तो निर्मल गांव बरोची जो कि आपका मंडला जिले में है। ठीक है भाई, पहला निर्मल गांव कौन सा? बरोची मंडला में है। अब देखिएगा अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कि हिमालय का इनमें से कौन सा पहाड़ी दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से नहीं जोड़ता है? तो ये है साथियों आपका कौन सा? सिपकिला दर्रा। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। ठीक है भाई, अब चलेगा नेक्स्ट प्रश्न है कि भाई जो शिपकिला दर्रा है ये क्या करता है? तो शिपकिला दर्रा साथियों किन्नौर जिला है हिमाचल का, इसे भाई तिब्बत से जोड़ता है। ठीक है भाई, और सतलज नदी इसी दर्रे के पास से भाई कहाँ भारत में प्रवेश करती है, शिपकिला दर्रे के नजदीक से। ठीक है भाई, तो हिमाचल के किन्नौर जिले और तिब्बत को जोड़ने का कार्य कौन करता है? शिपकिला दर्रा। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश सरकार ने मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा कब दिया? तो याद रखें कि मध्य प्रदेश सरकार ने भाई मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में दिया। ठीक, अगला प्रश्न है कि दुमहाल एक नृत्य रूप है भाई, दुमहाल जो कौन से क्षेत्र में प्रचलित है? बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आप याद रखें दुमहाल एक नृत्य है जो कि कश्मीर क्षेत्र में भी प्रचलित है, दुमहाल नृत्य। ठीक, अगला प्रश्न है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता कब मनाई जाती है? तो याद रख, देखिए एक दिवस तो भाई पुलिस कांस्टेबल में पूछा ही जाता है, तो याद रखें विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस जो है ये 3 मई को मनाया जाता है भाई। कब? 3 मई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि नोबेल पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय अर्थशास्त्री भाई कौन है? देखिए अर्थशास्त्री की बात हो रही है तो याद रखना अमर्त्य सेन। क्या नाम है भाई? अमर्त्य सेन अर्थशास्त्री हैं एकमात्र जिन्होंने नोबेल पुरस्कार भाई प्राप्त किया है। अब अगला प्रश्न है कि भाई निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री को भारत रत्न पुरस्कार दिया गया है? चारों विकल्प आपकी स्क्रीन पर है। देखिए आपको एक चीज याद रखनी है कि अमर्त्य सेन को जो नोबेल पुरस्कार मिला था अर्थशास्त्र के लिए, ये इन्हें वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में मिला था। जब कठिन पेपर बनेगा वर्ष आपसे पूछा जाएगा। एक है भाई कैलाश सत्यार्थी, ठीक है, कौन भाई? कैलाश सत्यार्थी, मध्य प्रदेश के विदिशा से हैं, इन्हें भी नोबेल पुरस्कार मिला है, लेकिन भाई शांति के लिए, ठीक है, शांति के क्षेत्र में। इन्हें कब मिला? तो भाई 2014 में साथियों इनको मिला था, ये आपको याद रखना। मलाला यूसुफजई के साथ संयुक्त रूप से मिला है। और प्रधानमंत्री भाई जिन्हें भारत रत्न पुरस्कार दिया गया है ये है मोरारजी देसाई। ठीक, विकल्प 20 का सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो का गठन भाई किस वर्ष किया था? तो याद रखें नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो का गठन भारत सरकार ने वर्ष उन्नीस वर्ष उन्नीस सौ छियासी में किया। ठीक, प्रश्न है अगला, प्रश्न क्रमांक 20 देखें कि भारत के पहले फिल्म निर्माता कौन थे? बहुत अच्छा प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप याद रखिएगा भारत के पहले फिल्म निर्माता साथियों धुंधराज गोविंद फाल्के। ठीक, विकल्प सी इसका सही जवाब है। अब चलेगा प्रश्न क्रमांक इक्कीस है कि मानव शरीर की त्वचा का सबसे बाहरी जो परत होती है ना भाई, वो क्या कहलाती है? आपकी जो सबसे ऊपर वाली परत है आपकी त्वचा में, ठीक है, तो हमारी त्वचा की जो सबसे ऊपर वाली या सबसे बाहरी परत जो होती है ना भाई, ये एपिडर्मिस कहलाती है। क्या कहलाती है? एपिडर्मिस कहलाती है। विकल्प सी इसका सही जवाब है। देखिएगा, मानव शरीर की त्वचा का सबसे बाहर परत एपिडर्मिस कहलाता है। यह त्वचा की स्तरीय उप, उपकला की कई परतों से मिलकर बना होता है और इस शरीर के अलग-अलग भागों में अलग मोटाई की होती है। आपने देखा होगा कि हमारे हाथों पर तो काफी पतली रहेगी पूरे शरीर पर, लेकिन हमारे शरीर की ऐसे भाग जहां पर मोटाई अधिक रहती है एपिडर्मिस की, ठीक है, तो वो कौन सा है? एक तो हमारी हथेली है, हाथ की हथेलियां, ठीक है, और एक हमारे पांव के पांव का निचला भाग, ठीक है भाई। तो यहाँ पर क्या है, एपिडर्मिस की मोटाई काफी रहती है, त्वचा की मोटाई काफी रहती है, स्तरीय उपकला जो है कई परतों से मिलकर बना होता है। प्रश्न है, अगर मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या 46 है तो मनुष्यों की दैहिक कोशिकाओं में कितने गुणसूत्र विद्यमान होते हैं? याद रखिएगा, इसका सही जवाब है विकल्प वी छियालीस। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जीव मत्स्य वर्ग से संबंधित है? तो आप याद रखिएगा मत्स्य वर्ग से संबंधित है साथियों आपका डॉग फिश। के विकल्प वी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे पादप जगत का उभयचर कहा जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न, तो आप याद रखिएगा पादप जगत का उभयचर कहा जाता है साथियों ब्रायोफाइट्स को। ठीक, विकल्प सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक होता है साथियों? किसके संश्लेषण के लिए? थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए। बहुत अच्छा प्रश्न, तो आप याद रखें कि थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए भाई आयोडीन जरूरी रहता है। ठीक, विकल्प बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि नर और मादा युग्मक आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? तो आप याद रखें कि नर और मादा युग्मक जो रहते हैं ये आपस में मिलकर भाई युग्मज बनाते हैं। ठीक, विकल्प ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि फूलों के अंडाशय के अंदर छोटे मनके जैसी संरचना होती है, इस इस संरचना को क्या कहा जाता है? तो फूलों के अंडाशय के अंदर जो छोटे मनके जैसी संरचना होती है ना भाई, ये बीजांड कहलाती है। ठीक, विकल्प सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अपने जीवन काल में केवल एक बार ही फूल और फल देता है? तो केवल एक बार फूल और फल देने का कार्य भाई केले का होता है। ठीक है, जो अपने जीवन काल में केवल एक बार फल देगा, एक बार फूल देगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न क्रमांक 29 आपकी स्क्रीन पर है कि इलेक्ट्रॉन के समतुल्य प्रतिद्रव्य कणों को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब होगा साथियों इसे पॉजिट्रॉन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पॉजिट्रॉन कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पॉजिट्रॉन जो है इलेक्ट्रॉन परमाणु में पाया जाने वाला एक मौलिक एलिमेंट होता है और इसकी खोज जो है कार्ल डी एंडरसन के द्वारा साथियों की गई थी। किसकी खोज? पॉजिट्रॉन की। नेक्स्ट प्रश्न है कि बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या को भाई क्या कहा जाता है? तो आप याद रखिएगा कि संयोजक इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या होती है। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न है कि किसी परमाणु के नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को किस रूप में जाना जाता है? तो भाई नाभिक में जो प्रोटॉन रहते हैं और न्यूट्रॉन रहते हैं ना भाई, इन दोनों की कुल संख्या को जाना जाता है भाई द्रव्यमान संख्या के तौर पर। किस तौर पर भाई? द्रव्यमान संख्या के तौर पर। अब आप मुझे बताएं कि परमाणु क्रमांक जो है किस संख्या के बराबर होता है? ठीक है ना, किस संख्या के बराबर होता है? नाभिक में ऐसा क्या रहता है जिसकी संख्या के बराबर भाई परमाणु क्रमांक रहता है। अब देखिए प्रश्न है कि समान द्रव्यमान संख्या लेकिन विभिन्न परमाणु क्रमांक वाले परमाणुओं को किस रूप में जाना जाता है? देखिए तो भाई द्रव्यमान संख्या तो सेम है लेकिन परमाणु क्रमांक क्या है भाई, अलग अलग है, भिन्न भिन्न है। तो ऐसे परमाणुओं को साथियों जाना जाता है आइसोबार के तौर पर। किस तौर पर भाई? आइसोबार के तौर पर जाना जाता है। प्रश्न क्रमांक 33 है कि एक डूबे हुए पिंड पर पानी के द्वारा लगाया जाने वाला जो उत्प्लावन बल होता है ना भाई, इस उत्प्लावन बल का दूसरा नाम क्या होता है? तो इसे भाई उत्क्षेपी बल भी कहा जाता है। ठीक है, उत्क्षेपी मतलब ऊपर जो उछाले, ऊपर की तरफ जो प्रेशर लगाए। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक बंद विद्युत परिपथ में वोल्टेज एवं दिष्ट धारा का अनुपात भाई कि कैसा रहता है? तो याद रखिएगा बंद विद्युत परिपथ अगर है तो उसमें वोल्टेज और दिष्ट धारा का अनुपात जो है स्थिर रहेगा। ठीक है, विकल्प ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी धातु विद्युत की बेहतर सुचालक होती है? तो आप याद रखिएगा विद्युत की बेहतर सुचालक साथियों चांदी होती है। ठीक है, विकल्प ए इसका सही जवाब है। तो आज की क्लास में पूरा हमने संभावित पेपर नंबर 11 देखा और इस क्लास का पूरा पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है। अब तक जितनी भी क्लासेस हुई हैं सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे और हम कुल आपको 70 संभावित पेपर करवाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल प्यारे साथियों।